Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. Go, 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 go.
Hello everyone, तो जैसा कि आपको पता है हमने एक नई सीरीज स्टार्ट की है Studying Abroad. तो अगर आप अपनी फर्दर स्टडीज़ अब्रोड से करना चाहते हैं तो I think ये सीरीज़ आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी। ठीक है, तो इस वी, इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आप अब्रोड से अपनी फर्दर स्टडीज़ करना चाहते हैं तो क्या क्या आपकी कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं। अगर आप उस कंट्री में जाना चाहती है, उस यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो कुछ आपकी कॉमन बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती है। ठीक है, तो आज हम उन बेसिक रिक्वायरमेंट्स की कुछ बात करेंगे। ठीक है, तो अगर आप अब्रोड से स्टडी करना चाहते हैं तो वहाँ या तो आप मास्टर्स डिग्री एम एस करने जा रहे होंगे, ठीक है, या फिर आप रिसर्च। ठीक है, तो या तो आप मास्टर डिग्री के लिए जा रहे हो या फिर आप रिसर्च के लिए जा रहे हो। दोनों में आपकी कुछ कॉमन्स कॉमन बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं। जैसे कि पहले अगर मैं बात करूं आपके एकेडमिक्स, ठीक है, आपके एकेडमिक्स वैसे ये आपके यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी और कंट्री टू कंट्री भी डिपेंड करता है कि आपके एकेडमिक्स में मेनली, जैसे कि अगर आप ऑस्ट्रेलिया की बात करो तो वहाँ पे आपके अगर सिक्सटी फाइव परसेंट भी है, अगर आप एम एस में जाना चाहते हो और आपके बी एस सी में अगर सिक्सटी फाइव परसेंट भी है तो आप इजीली वहाँ अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, लेकिन अगर वहीं आप कनाडा की बात करो तो कनाडा में वो लगभग लगभग नाइन्टी परसेंट जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो आपके सेवेंटी परसेंट मांगती हैं कि सेवेंटी परसेंट आपके बी एस सी में होने चाहिए। ठीक है, वहीं अगर रिसर्च में बात करें तो आपकी मास्टर डिग्री में सेवेंटी टू एट्टी परसेंट के आसपास, मतलब सेवेंटी और सेवेंटी से अबव, तो सेवेंटी परसेंट मिनिमम आपकी। अगर हम बेसिक रिक्वायरमेंट, अगर आपको एक स्ट्रॉन्ग फाइल अपनी बनानी है कि आपका वीज़ा आ जाए, ठीक है, आप बाहर आपका एडमिशन हो जाए, तो वहाँ पे अगर हम बात करें तो आप मिनिमम सेवेंटी परसेंट अपने एकेडमिक्स को लेके चलेंगे। ठीक है, मिनिमम सेवेंटी परसेंट अपने एकेडमिक्स को आप लेके चलेंगे। अब हमारे कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिनके सेवेंटी परसेंट से कम होंगे, सिक्सटी फाइव परसेंट होंगे। ठीक है, तो सिक्सटी फाइव परसेंट में भी तब आपको अपनी थोड़ी रिसर्च करनी पड़ेगी, तब आपको देखना पड़ेगा, उन यूनिवर्सिटीज़ को ढूंढना पड़ेगा, यूनिवर्सिटीज़ की आपको रिक्वायरमेंट जाके देखनी पड़ेगी, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसे होती हैं वो आपको sixty five percent sixty percent और अबव में भी एडमिशन दे देती है। ठीक है, लेकिन मैं एक जनरल बात करूंगा। ठीक है, जनरली जो ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो आपके सेवेंटी परसेंट मार्क्स मार्क्स तो मांगती ही। ठीक है, तो ये हुई आपकी एकेडमिक्स की बात।
तो आपको अपने एकेडमिक्स में मिनिमम सेवेंटी परसेंट तो लेके आने हैं, ठीक है। अगर कम भी है तो कोई बात नहीं, तब आपको कुछ आपके लिए बस जो यूनिवर्सिटीज़ का नंबर होगा वो कम हो जाएगा, ठीक है। पहले अगर आपके सेवेंटी परसेंट और अबव में आपको दस यूनिवर्सिटी एडमिशन दे रही होंगी, तो सेवेंटी परसेंट से कम में सिक्सटी फाइव और सेवेंटी के बीच में आपके पास यूनिवर्सिटी और थोड़े ऑप्शंस कम हो जाएंगे, लेकिन आपको एडमिशन वहाँ भी मिल सकता है, ठीक है। सेकंड बात करूँगा मैं एक इंग्लिश लैंग्वेज की। अगर आपकी जैसे कि इंडिया है हमारा, इंडिया में हमारी फर्स्ट लैंग्वेज क्या है, इंडिया में हमारी फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी है, ठीक है। तो मतलब इंग्लिश नहीं है ना हमारी फर्स्ट लैंग्वेज। जहाँ भी आपकी इंग्लिश फर्स्ट लैंग्वेज नहीं होती वहाँ पे आपको एक इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट देना होता है, इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट, ठीक है। इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट आप कौन से होते हैं, ठीक है, आपके तीन चार टाइप के इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट होते हैं। फर्स्ट हो गया ielts, जो आपका ielts का एग्जाम होता है, ielts हो गया, या फिर मैं इनको साथ इकट्ठे बता देता हूँ। जैसे तीन टाइप के मैं आपको यहाँ मैं एग्जाम बताता हूँ। पहलो ielts, ठीक है, pte and toefl, ठीक है। तो मेन अगर आप ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, अमेरिका, ठीक है, यहाँ पे अगर आप जाना चाहते हो तो इनमें से आप तीनों नहीं करने आपको, कोई भी एक, ठीक है। इनमें से जो आपका पीटी होता है, पीटी कई बार अमेरिका में वैलिड नहीं होता, ठीक है, लेकिन आप ऑस्ट्रेलिया कनाडा के लिए पीटी कर सकते हो, ठीक है। ये तीनों के तीनों क्या है, तीनों के तीनों आपके इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट है। इनमें से कोई एक एग्जाम आप दे सकते हो। अब इनका पैटर्न क्या होता है, इनमें तीनों में आपके चार मॉड्यूल होते हैं, reading, listening, writing and speaking, ठीक है। तो इन चारों में आप, आ, इनके तीनों में आपके चार मॉड्यूल होते हैं, रीडिंग, लिसनिंग, राइटिंग, स्पीकिंग। अगर हम ielts की बात करें, ielts में ये हर एक मॉड्यूल आपका नाइन बैंड का होता है, ठीक है। और ओवरऑल अगर हम बात करें तो ओवरऑल आपको नाइन में से ही बैंड मिलते हैं। नाइन में से अगर आप जा रहे हो एम एस के लिए तो आपके six point five not less than six, सिक्स, यानी कि ओवरऑल आपके सिक्स पॉइंट फाइव बैंड और ईच सिक्स, यानी कि अगर आपके पास ये चार मॉड्यूल है ना, इन चारों इसमें से भी आपको नाइन में से मार्क्स मिलेंगे, इसमें से भी नाइन में से, इसमें भी नाइन में से, इसमें भी नाइन में से, ठीक है। तो हर एक में किसी में भी आपके छः से कम मार्क्स नहीं आने चाहिए, ठीक है। और ओवरऑल अगर चारों का करें तो ओवरऑल आपको नाइन में से ही मिलेंगे। ओवरऑल आपका स्कोर सिक्स पॉइंट फाइव से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। ओवरऑल स्कोर आपका सिक्स पॉइंट फाइव से ज़्यादा होना चाहिए। अब जो ये रीडिंग होती है, रीडिंग में आपके अप्रोक्स थ्री पैराग्राफ्स आते हैं, ठीक है। उनमें से आपके फोर्टी क्वेश्चन होते हैं। फोर्टी क्वेश्चन में आप जितने क्वेश्चन ठीक करोगे उस हिसाब से आपके बैंड होते हैं। अप्रोक्स मेरे ख्याल से ट्वेंटी फोर से अगर अबव आपके क्वेश्चन ठीक है तो आपके सिक्स बैंड होते हैं, ठीक है। ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी सेवन, अगर ट्वेंटी सेवन से ज़्यादा तो सिक्स पॉइंट फाइव हो जाता है। तो इस हिसाब से होता है। इसमें आपके क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं, एम सी क्यू। ये अगर आप इस एग्जाम को देखेंगे तो वहां से आपको इसका सारा पैटर्न पता चल जाएगा। ये आपका इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट होता है। इसमें भी आपके पीटीई में भी आपके यही चार मॉड्यूल होते हैं, ठीक है। पीटीई में भी यही चार मॉड्यूल होते हैं, लेकिन यहाँ जो मार्क सिस्टम होता है वो थोड़ा अलग होता है। यहाँ ओवरऑल आपको नाइन्टी में से मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। और नाइन्टी में से अगर आपके सिक्सटी थ्री मार्क्स हैं, ठीक है, तो वहां तक आपके सिक्स बैंड होते हैं मेरे ख्याल सिक्स और सिक्स पॉइंट फाइव। और आपको मतलब मिनिमम सिक्सटी थ्री मार्क्स तो लेने हैं, सिक्सटी थ्री से अबव ही लेने हैं अगर आप एम एस और रिसर्च में जाना चाहते हैं। हाँ, थोड़ा एक ये डिफरेंस होता है, एम एस के लिए आपको मिनिमम चाहिए सिक्स पॉइंट फाइव, लेकिन रिसर्च में अगर आप जा रहे हो तो वो आपकी थोड़ी इंग्लिश थोड़ी अच्छी चाहते हैं कि आपकी थोड़ी इंग्लिश अच्छी हो, तो वहाँ पे वो आपसे मांगते हैं कि मिनिमम सेवन बैंड तो आप लेके ही आओ। कुछ यूनिवर्सिटीज होती है, मैं ये नहीं बोल रहा कि हर यूनिवर्सिटी आपके सेवन बैंड ही मांगती है, जितनी आपकी अच्छी यूनिवर्सिटी होगी उसकी बैंड की रिक्वायरमेंट उतनी ज़्यादा होती है, ठीक है। जो ओवरऑल जो आपकी ठीक ठाक लेवल की यूनिवर्सिटी होती है वो आपको सिक्स पॉइंट फाइव बैंड में भी एडमिशन दे देती है, ठीक है। इसलिए मैंने मैं यहाँ पे minimum requirement six point five रखी है। तो इसमें आपकी मिनिमम रिक्वायरमेंट सिक्सटी थ्री इसे रखी है कि सिक्सटी थ्री से अब मार्क्स आते हैं तो आपका वो एक ठीक ठाक स्कोर माना जाता है। वही अगर toefl की बात करें तो toefl में भी आपके यही चारों मॉड्यूल होते हैं और वहाँ हर एक मॉड्यूल आपका ये तीस तीस मार्क्स का होता है, थर्टी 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 थर्टी, ठीक है। तो ओवरऑल आपका टोटल एक सौ बीस मार्क्स का होता है और एक ओवरऑल एक सौ बीस मार्क्स का होता है, सॉरी एक सौ बीस ओवरऑल आपका एक सौ बीस मार्क्स का होता है। और एक सौ बीस में से आपको अगर आपका स्कोर हंड्रेड आ रहा है, हंड्रेड और हंड्रेड से अबव, तब आपका ये गुड स्कोर माना जाता है, ठीक है, तब आपका ये अच्छा स्कोर माना जाता है, ठीक है। तो ये आपका एक इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट होता है। इन तीनों में से आपको कोई एक एग्जाम देना होता है। अब सर अगर ये तीनों सेम ही है तो ये तीन अलग अलग एग्जाम क्यों? ये जो आपका toefl होता है ये सबसे हार्ड माना जाता है इन तीनों में, ठीक है। इसकी रीडिंग जो होती है वो काफ़ी हार्ड आती है, इसकी रीडिंग क्या होती है, काफ़ी हार्ड होती है। तो ये माना जाता है कि toefl आपका काफ़ी हार्ड है। उसके बाद मीडियम लेवल का आपका ielts होता है और आपका सबसे थोड़ा इजी होता है जो वो पीटीई होता है। क्यों? यहाँ पे आपकी जो ये स्पीकिंग वगैरह होती है, आपके इंटरव्यूअर आते हैं वो आपकी स्पीकिंग लेते हैं, लेकिन यहाँ पे आपके जो चारों मॉड्यूल होते हैं वो आपको कंप्यूटर पे ही देने होते हैं, ठीक है। यहाँ पूरा एग्जाम आपका कंप्यूटर पे ही होता है, तो ये ओवरऑल तीनों में से थोड़ा ईजी माना जाता है, इसलिए इसको मतलब अगर आप अमेरिका के लिए सोच रहे हो वहाँ इसको कम यूनिवर्सिटी है इसको मतलब वो वैलिड नहीं मानती, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया कनाडा के लिए इसकी कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको कर सकते हो, ठीक है। तो ये चारों, अब इनकी फीस देख लेते हैं, ठीक है। ये तीनों में से कोई भी एग्जाम अगर आप दोगे, इसका अप्रोक्स जो कम ज़्यादा होता रहता है फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास का एक एग्ज़ाम होता है, ठीक है। फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास का एक एग्ज़ाम होता है और पूरे साल में आप इसको कभी भी दे सकते हो इस एग्ज़ाम को, ठीक है। जब भी आपकी तैयारी हुई, आपने एग्ज़ाम क्या किया, ऑनलाइन बुक किया एग्ज़ाम, और ऑनलाइन बुक किया तो आप इसको, आपको स्लॉट मिलेगी, ठीक है, स्लॉट मिलेगी, वहाँ पे आप इस एग्ज़ाम को दे के आ सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपका ielts, toefl और pte का, ठीक है। इसके साथ साथ आपका एक और एग्ज़ाम होता है gre, ठीक है, gre. तो gre में आपके तीन सेक्शन आते हैं, verbal reasoning, quantitative reasoning reasoning and third होता है राइटिंग, ठीक है। तो ये आपका जो एग्जाम होता है इसमें आपका ये अप्रोक्स ये दोनों ये टोटल आपके थ्री फोर्टी मार्क्स के होते हैं, ठीक है। और इन दोनों में थ्री फोर्टी में से अगर आप थ्री हंड्रेड और अबव लेके आ रहे हो, थ्री हंड्रेड अबव, ठीक है, थ्री हंड्रेड अबव मेनली होता है कि अगर आपके three hundred three hundred ten तक अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो इसमें अच्छे मार्क्स मांगे जाते हैं, और राइटिंग में आपको zero to six out of six marks मिलते हैं, ठीक है। तो जो ये वाला एग्जाम होता है gre का एग्जाम, इसको आप इन तीनों के साथ दे सकते हैं ताकि आपकी जो फाइल हो, फाइल थोड़ी स्ट्रोंग हो जाती है, ठीक है। और इस एग्ज़ाम को आप इन तीनों के साथ दे सकते हो, अगर ना भी दो तो कोई दिक्कत नहीं है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ मांगती हैं, ठीक है, जो आपकी कुछ अच्छे लेवल की यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो यूनिवर्सिटी मांग लेते हैं कि आपके पास gre स्कोर भी होना चाहिए, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ का ऐसा कोई नहीं है, लेकिन हाँ अगर आप इसको दोगे तो आपकी फ़ाइल थोड़ी स्ट्रॉन्ग मानी जाएगी, ठीक है। ये फ़र्क होता है। ये मार्क ये एग्ज़ाम भी आपका अप्रोक्स फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास का ही होता है, ठीक है, ये भी आपका अप्रोक्स फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास का। तो इसमें ये आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट होती है कि आपको एक इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट देना ही है, आपके पास एक इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट का स्कोर होना ही होना चाहिए, ठीक है। तब अगर आपके पास इंग्लिश लैंग्वेज का स्कोर है, अच्छा स्कोर है, उसके बाद आप अपनी फर्दर देख सकते हो कि आपको कौन सी यूनिवर्सिटी चूज़ करनी है, ठीक है, क्या क्या आपको आगे का क्या क्या प्रोसीजर होगा, आपको किस कोर्स में जाना है। सबसे पहले आपको ये अपनी दोनों बेसिक रिक्वायरमेंट क्या करनी है, ये दोनों बेसिक रिक्वायरमेंट आपको अपनी कंप्लीट करनी है, ठीक है। आपके पास एकेडमिक्स में कितने सेवेंटी परसेंट और अबव मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट में आपका स्कोर, अगर आप ielts दे रहे हो तो आपका स्कोर सिक्स पॉइंट फाइव और अबव होना चाहिए, ठीक है। अगर आप pte दे रहे हो तो उसमें आपका स्कोर सिक्सटी थ्री और अबव होना चाहिए, और अगर आप toefl दे रहे हो तो उसमें आपका स्कोर हंड्रेड और अबव होना चाहिए, ठीक है। तो ये थी आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट की बात। अब अगली वीडियो में हम देखते हैं कि अगर आपको यूनिवर्सिटी चूज़ करनी है, ठीक है, और आपका कोर्स चूज़ करना है, या फिर कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसमें आप अप्लाई कर सकते हो, ये हम देखते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, ठीक है। Okay, bye, happy learning.